नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel Examstore. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती साठ से पैंसठ की कटाफ पर होगी भर्ती। शिक्षा मित्रों को अगली भर्ती में मिलेगा मौका। तो चलिए फ्रेंड, हम लोग खबरों को विस्तार से जान लेते हैं कि शिक्षा मित्रों को कौन सी अगली भर्ती में मिलने वाला है मौका। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाकर चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि Examstore लगातार आपके लिए लेटेस्ट अपडेट लाता रहता है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स चेक इट. तो फ्रेंड, जैसा कि देख पा रहे हैं, नवंबर अठारह आज ही की डेट पे अपडेट आई हुई है, मैं जो आपको सुना रहा हूँ। उनहत्तर हज़ार उनहत्तर हज़ार शिक्षक की भर्ती पर सुप्रीम कोर्ट आज से अहम फैसला आ गया। सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट की डबल बेंच के आदेश को सही ठहराते हुए शिक्षा मित्रों की याचिका को खारिज कर दिया है। इस तरह से चार महीने बाद आदेश सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इस भर्ती में चयनित सूची में शामिल हजारों युवाओं को बड़ी राहत दी है। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने आज अहम फैसले में शिक्षा मित्रों को राहत देते हुए अगली भर्ती में फिर से शामिल होने का मौका दिया है। कोर्ट ने अपने आदेश में कहा है कि शिक्षा मित्रों को फिर अगली भर्ती में शामिल किया जाएगा। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती कटाफ के मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट जो है कल सुबह सुनवाई करेगा। बता दें कि यूपी सरकार पहले ही इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर पदों पर भर्ती प्रक्रिया पूरी कर ली है। उत्तर प्रदेश सरकार ने यह भर्ती उनहत्तर हज़ार असिस्टेंट टीचर सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार ही की है। इस भर्ती प्रक्रिया के पूरी होने के बाद अब शेष पदों को लेकर अभ्यर्थी में काफ़ी उत्सुक बनी हुई थी। उत्तर प्रदेश में खाली चल रहे पदों पर जल्द ही भर्ती उनहत्तर हज़ार असिस्टेंट टीचर कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट के आदेश का इंतजार किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट से आज आदेश आने के लिए महीनों से इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए आखिरकार वह समय आ ही गया जब कोर्ट की तरफ से फैसला सुनाया गया। आज सुप्रीम कोर्ट ने एसएलपी राम शरण मौर्य अन्य बनाम उत्तर प्रदेश सरकार के मामले में सुनवाई करते हुए कटाफ के मुद्दे की याचिका को खारिज कर दिया। यही नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने हाईकोर्ट इलाहाबाद की खंडपीठ लखनऊ द्वारा स्पेशल अपील एक सौ छप्पन अपन दो सौ उन्नीस में पारित आदेश को भी प्रभावी माना है। इस तरह से चालीस पैंतालीस फीसदी पर भर्ती की मांग कर रहे शिक्षा मित्रों को भी किसी तरह की राहत नहीं मिली है। वहीं साठ और पैंसठ फीसदी के लिए मांग रहे अभ्यर्थियों की एक बार फिर से जीत हुई। वहीं उत्तर प्रदेश को भी राहत मिली है। यही सुप्रीम कोर्ट ने आज अपने अहम फैसलों में सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ चयनित अभ्यर्थियों को बधाई देते हुए पंद्रह से बीस दिन के अंदर में सरकार ने नियुक्ति पत्र देने के लिए कहा है। उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती की चल रही भर्ती में सरकार ने इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर पदों पर भर्ती प्रक्रिया पूरी कर ली है। उत्तर प्रदेश सरकार ने यह भर्ती सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार ही पूरी की है। इस भर्ती प्रक्रिया में पूरी होने के बाद अब शेष पदों को लेकर अभ्यर्थी बहुत ही उत्सुक थे। उत्तर प्रदेश में खाली चल रहे पदों पर जल्द ही भर्ती कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट के आदेश का इंतजार कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट से आदेश आने के लिए महीनों से इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए आखिरकार वह समय आ ही गया जब कोर्ट ने फैसला सुना दिया है।
बता दें कि बीते दिनों इकतीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती में सुप्रीम कोर्ट ने किसी भी प्रकार की रोक से भी इनकार कर दिया था। वहीं कटाफ सहित अन्य मुद्दों की बहस सुप्रीम कोर्ट में 24 जुलाई को ही पूरी हुई थी। कोर्ट की तरफ़ से अभी तक फैसला नहीं सुनाया गया था। इस भर्ती में अभी तक फैसला न सुनाए जाने की वजह से अभ्यर्थियों में जहाँ बहुत नाराज़गी देखी जा रही थी, वहीं एक उम्मीद भी बनी हुई थी। ऐसे में अब बुधवार को आने वाला फैसला शिक्षा मित्रों के लिए चयनित अभ्यर्थियों का भाग्य का फैसला करेगा। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट को शिक्षा मित्रों के लिए सैंतीस हज़ार पदों को रिजर्व रखकर भर्ती करने का आदेश पहले ही दिया था। यूपी सरकार उसी क्रम में भर्ती प्रक्रिया को पूरी करा ली है और अध्यापकों को विद्यालयों में तैनाती भी दे दी गई है। इस भर्ती प्रक्रिया के बाद करीब अट्ठाईस हज़ार पद भी पाए गए हैं, जहाँ हज़ारों की संख्या में संख्या में पद इस भर्ती में खाली हुए हैं। वहीं पुराने पदों को लेकर अभ्यर्थियों में पहले से ही काफ़ी उत्सुकता बनी हुई है। सुप्रीम कोर्ट से आने वाला आदेश ही शिक्षक भर्ती की दिशा तय करेगा और अभ्यर्थियों का भविष्य भी। इस भर्ती में सुप्रीम कोर्ट के आदेश का इंतज़ार उत्तर प्रदेश के हज़ारों अभ्यर्थी कर रहे हैं। आखिरकार उन्हें भी इंतज़ार क्यों ना हो, जब डेढ़ साल के बाद उन्हें नौकरी में आने का मौका मिला है। विभाग की तरफ़ से फाइनल लिस्ट जारी होने के बाद काउंसलिंग प्रक्रिया तक पहुँचने के बाद भी उन्हें अपने घरों को वापस होना पड़ा है। अब ऐसे में सिर्फ़ उन्हें सुप्रीम कोर्ट से ही आशा थी और आखिरकार आज सुप्रीम कोर्ट ने राहत दे दी भी। कोर्ट ने इस भर्ती पर सुनवाई करते हुए 24 जुलाई 2020 को आर्डर रिजर्व कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ़ से आदेश सुरक्षित किए जाने के बाद आज भी हज़ारों अभ्यर्थी फाइनल आदेश का इंतज़ार कर रहे हैं। दोनों पक्षों के मायने रखेगा आदेश। सुप्रीम कोर्ट ने प्रदेश में करीब सैंतीस हज़ार शिक्षा मित्रों के लिए पदों को रिजर्व करने का आदेश दिया है। इसी आदेश के हिसाब से योगी सरकार भर्ती भी प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। इकतीस हज़ार पदों पर भर्ती पूरी होने के बाद अब सुप्रीम कोर्ट से कटाफ के मुद्दे को लेकर आने वाले फैसले पर सबकी नज़र बनी हुई है। इस भर्ती में सबसे अहम कटाफ का मुद्दा है। इस भर्ती में अभी अट्ठाईस हज़ार पद भी भरे गए हैं। अभी भी इस शिक्षक भर्ती में चौवालीस हज़ार के आसपास शिक्षकों के पद खाली पड़े हुए हैं। अब ऐसे में करीब सैंतीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती पूरी होने के बाद अभी भी सात हज़ार अभ्यर्थियों को फिर मौका मिला है। कटाफ का मुद्दा शिक्षा मित्रों से लेकर चयनित अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही मायने रखता है, लेकिन आज कोर्ट ने इस भर्ती पर बड़ा आदेश ही दे दिया। तो फ्रेंड, ये रहा ओवरऑल न्यूज़ जो मैंने आपके साथ शेयर की। अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।